महिला के साथ सरेराह रेप हुआ है। इस वारदात का वीडियो भी सामने आया है। आरोपी ने शहर के फुटपाथ पर महिला के साथ दुष्कर्म किया। आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। पीड़ित महिला ने बताया कि उसे शराब पिलाई गई, उसके साथ रेप किया गया। इससे पहले आरोपी ने शादी का झांसा वो उसे दे रहा था और उसे शराब पिलाई और फिर नशे की हालत में उसके साथ गलत काम किया और फिर धमकी देकर वहां से भाग निकला।
दुष्कर्म की घटना का एक वीडियो हमारे पास आया था। तत्काल वीडियो पर संज्ञान लेते हुए जो पीड़ित महिला है उसके थाना लाया गया और उसकी शिकायत पर एफआईआर दर्ज की है, जिसमें बताया गया कि एक युवक था जिसने उसे शादी का प्रलोभन दिया कि हम तुम्हारे लिए ज़िंदगी भर अपने साथ रखेंगे और तुम हमारे साथ में रह लो, और ऐसा करके और संबंधित ने उसको मदिरा पिला दी और उसके नशे में उसके साथ में गलत काम किया और उसके बाद फिर उसको धमकी दे के और भाग गया। महिला की शिकायत हमारे तक आई, एफआईआर दर्ज की गई और संबंधित आरोपी को गिरफ्तार करके और माननीय न्यायालय में पेश किया गया है।
वहीं उज्जैन के एसपी प्रदीप शर्मा ने कहा कि आरोपी की गिरफ्तारी हो गई है और वो जेल भेज दिया गया है। इस मामले में वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर उसे वायरल करने वाले लोगों की भी पहचान कर रहे हैं, उनके खिलाफ भी पुलिस कार्रवाई करेगी।
पुलिस ने स्वतः संज्ञान लेके महिला को ढूंढा और उसकी तरफ से एक बलात्कार की रिपोर्ट कराई गई है। प्रारंभिक विवेचना में जो सामने आया है वो महिला और पुरुष पूर्व से परिचित थे और उन्होंने संभवतः किसी प्रलोभन में साथ में आके शराब का सेवन किया और उसके बाद इस ये घटना हुई, जिसको संज्ञान में लेकर आरोपी को ऑलरेडी गिरफ्तार कर लिया गया। महिला को वन स्टॉप सेंटर भेजा गया था, उसके माननीय न्यायालय में कथन भी कराए गए। अभी उसकी काउंसलिंग भी की जाएगी और, और जो उससे रिलेटेड तथ्य हैं उसके बारे में जानकारी ली जा रही है। जिन्होंने वीडियो बनाया है और वीडियो को वायरल किया है उसको भी अभी हम चिन्हित करेंगे और उसके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई करेंगे, जिससे समाज में मैसेज जाए कि अगर इस तरह की कोई घटना आपके संज्ञान में आती है तो तत्काल पुलिस को संज्ञान में लेके आए, जिससे इस तरह की कोई चीज़ सार्वजनिक जगह पर ना हो सके और उसके जो भी लोग हैं जो इसको Video Viral कर रहे हैं उन सभी के खिलाफ अवैध, ये अवैध तरीके से वायरल करने की कार्रवाई की जाएगी।
उज्जैन मामले में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता kamal nath ने प्रदेश की सरकार पर हमला बोला है। कहा कि ये तो सिर्फ उज्जैन का मामला है, पूरे प्रदेश में कानून व्यवस्था ठप है और जनता इसकी गवाह है।
ये तो एक उज्जैन का है, पूरे प्रदेश में हर जगह महिलाओं का मामला सामने आ रहा है। ये जो कानून व्यवस्था है पूरी ठप है और आज जनता इसकी पूरी गवाह है।
वहीं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने भी हमला बोला है। लॉ एंड ऑर्डर को लेकर सवाल खड़े किए हैं।
पूरे देश में आंदोलित है बंगाल की घटना को लेके। जरूर वहाँ पे जो घटना हुई विभत्स है, अपराधियों को फांसी होना चाहिए। पर मध्य प्रदेश की ओर भी तो देखो कि यहाँ हालात क्या है। मध्य प्रदेश में हालात बद से बदतर है।
उज्जैन में हुई घटना को लेकर प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी के आरोपों पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने पलटवार किया है। कहा है कि कांग्रेस और जीतू पटवारी हमेशा ऐसे घटनाक्रम को खोजते रहते हैं जिससे प्रदेश को बदनाम किया जा सके। कहा कि मध्य प्रदेश में डॉक्टर मोहन यादव की सरकार है, जो भी दोषी होगा उसे बख्शा नहीं जाता है। उज्जैन घटनाक्रम में भी पुलिस ने तत्काल सक्रियता दिखाते हुए आरोपी को जेल भेजा है और कांग्रेस इस तरह के मामलों पर सियासत से कांग्रेस को बाज आना चाहिए।
देखिए, जीतू पटवारी या कांग्रेस या विपक्षी दल के जो लोग हैं, उनके पास कोई मुद्दे नहीं होने के कारण से हर प्रकार की घटना, दुर्घटना को इस प्रकार का वो स्वरूप देने का प्रयास करते हैं। अगर कहीं किसी ने किसी के साथ किसी भी प्रकार की कोई गलत हरकत की है, किसी प्रकार का गलत आचरण किया है और जिस प्रकार की चीजों को वो सामने लाने का प्रयास करते हैं, भारतीय जनता पार्टी में, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, ऐसे लोगों को फांसी के फंदे पर पहुंचाने का अगर किसी ने सबसे पहले कानून बनाकर इन्हें दंडित करने का प्रयास किया है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया। जीतू पटवारी जी।
दो सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उज्जैन से अजय पटवा लाइव जुड़े हुए हैं और साथ ही भोपाल से शैलेंद्र भदौरिया हैं। अजय, पहले मैं आपका रुख कर रही हूं जहां का ये मामला है। ये वीडियो सामने आया तो कार्रवाई भी हुई और आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया गया है, लेकिन जरा बताएं कि ये घटना कब की है, किस तरह से मामला, क्या वीडियो के सामने आने के बाद मामला संज्ञान में आया या महिला शिकायत दर्ज कराने पुलिस के पास पहुंची थी?
जी देखिए, उज्जैन के कोयला फाटक का ये मामला है। यहाँ पर व्यस्तम इलाका है पूरा ये, और ऐसे में ये घटनाक्रम जब हुआ तो वहाँ कई लोगों ने इसका वीडियो भी बनाया। वीडियो बनाने के बाद सोशल मीडिया पर वायरल किया। जैसे ही ये घटना का वीडियो पुलिस के पास पहुंचा तो पुलिस ने तत्काल ही जो है इस पूरे मामले में कार्रवाई करते हुए महिला की तलाश की और महिला को अपने कब्जे में लेकर उसका मेडिकल कराया गया, उसके बयान लिए गए। इसके बाद आरोपी की पहचान कर उसको आरोपी लोकेश को भी गिरफ्तार किया गया और उसको न्यायालय में पेश किया गया। लेकिन जिस जगह पे जो घटनाक्रम हुआ है और जिन लोगों ने वीडियो बनाया है ऐसे लोगों पर कार्रवाई होना चाहिए। पर जिस तरीके से उज्जैन शहर में जो रोड पर चलते हुए लोग वीडियो बना रहे हैं, घटनाक्रम हो रहा है, महिलाएं जो लोकेश था, महिला ने महिला को उसने शादी का झांसा देकर उसको शराब पिलाई, शराब पिलाने के बाद उसी जगह पर उसके साथ कृत्य किया। लेकिन जिस तरीके से घटनाक्रम हुआ है इससे पूरा शहर जो है शर्मसार हुआ है और कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े हो रहे हैं। अब कहीं ना कहीं पुलिस ने तत्काल उस समय ही जो है कार्रवाई करते हुए इस पूरे मामले को संज्ञान में लिया और आरोपी को पकड़कर जेल पहुंचा दिया है। ये मामला दो दिन पहले का बताया जा रहा है, क्योंकि उस जगह पे कोई भी दुकानें नहीं लगी रहती है, लेकिन गणेश चतुर्थी का समय है, उस समय जो जो गणेश जी बेचने के जो दुकानें होती हैं वो एक दुकान जो सफेद कलर का पर्दा दिख रहा है वो दुकान का दिख रहा है।
जी।
और ऐसे में दो दिन पुराना ये वीडियो बताया जा रहा है कि दो दिन पहले ही ये पूरे घटनाक्रम को जो अंजाम दिया गया था और इसके बाद पुलिस ने उसी दिन तत्काल इस पर पूर्व कार्रवाई करते हुए आरोपी को पकड़ लिया था। जी।
ठीक है अजय, जिस तरह से शैलेंद्र अजय ने पूरी घटनाक्रम को लेकर जानकारी दी और वाकई सरे रहा इस तरह की कृत्य को अंजाम दिया गया है, उससे उज्जैन न सिर्फ शर्मसार हुआ है बल्कि पूरे मध्य प्रदेश के लिए ही ये एक गलत तस्वीर पेश करने जैसा है और अब इस पर जमकर सियासत हो रही है। शैलेंद्र
देखिए, बिल्कुल इस पर जमकर सियासत हो रही है, क्योंकि इसलिए भी हो रही है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के इलाके से इस तरह की तस्वीरें सामने आई हैं और यही कारण है कि पूर्व मुख्यमंत्री kamal nath हो या फिर मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष जीतू पटवारी हो, दोनों के दोनों मध्य प्रदेश सरकार पर तीखा हमला बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि ये मध्य प्रदेश में कानून व्यवस्था पूरी तरीके से चौपट हो चुकी है, कानून का राज मध्य प्रदेश में ऐसा लगता है कि बचा ही नहीं है। जीतू पटवारी तो यहाँ तक कहते हैं कि ये वही भाजपा है जो बंगाल में हुए घटनाक्रम को लेकर तो प्रदर्शन करती है, लेकिन मध्य प्रदेश में जब इस तरह का घटनाक्रम होता है कि सार्वजनिक तौर पर एक महिला के साथ दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया जाता है और न केवल अंजाम दिया जाता है बल्कि उसका वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल तक कर दिया जाता है। तो ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर जो मध्य प्रदेश के मुखिया हों उन सबको इस बारे में जवाब देना चाहिए। हालांकि बीजेपी की तरफ से भी तत्काल इस मामले में पलटवार आया है। प्रदेश अध्यक्ष जीतू जो माफ कीजिएगा बी डी शर्मा ने साफ किया है कि देखिए इस पूरे मामले में पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए आरोपी को हिरासत में ले लिया है और जो भी लोगों ने इसका वीडियो बनाया है या वायरल किया है ऐसे लोगों पर भी सख्त कार्रवाई करने के पुलिस जा रही है। ऐसे में कांग्रेस को इस तरह के मामलों पर राजनीति करने से बचना चाहिए, क्योंकि देखिए कांग्रेस जब राजनीति करती है तो कहीं ना कहीं प्रदेश का जो मान है, जो गौरव है, वो कहीं ना कहीं प्रभावित होता है।
जी।
यह आरोप जो कहना है वो प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा का है। चूंकि देखिए राजनीतिक घटनाक्रम जो, जो, जो इसी, इसी वजह से बयानबाजी हो रही है कि मुख्यमंत्री के क्षेत्र से ये पूरा घटनाक्रम सामने आता है।
हम्म
जी।
बहुत धन्यवाद अजय आपका भी।